मोदी जी कर रहे हैं मोदी का प्रचार, मोदी जी दे रहे हैं मोदी की गारंटी। मोदी यानी हर गारंटी पूरी होने की गारंटी है मोदी। अमृतकाल का अद्भुत नजारा चुनाव प्रचार के इस एम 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 यानी मोदी फैक्टर के दौर में आप सबका स्वागत है न्यूज़ क्लिक पर। मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। आइए दोस्तों, चुनावी मौसम में, चुनावी समय में हम सबको ऐसे दुर्लभ भाषणों को झेलने की, सुनने की आदत सी करनी पड़ेगी।
वंचितों को वरीयता की जो गारंटी मोदी ने दी है, उसे हमने एक के बाद एक कदम उठाकर पूरा किया है।
मध्य प्रदेश में कार्यकर्ताओं के महाकुंभ को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री जी ने जो भाषण दिया था, उसका सारांश, उसका जिस्ट है, मुझको देखोगे जहाँ तक, मुझको पाओगे वहाँ तक, रास्तों से कारवां तक, इस जमीन से आसमां तक, मैं ही मैं हूँ, मैं ही मैं हूँ। मोदी जी के मुँह से खुद मोदी जी की तारीफ सुनने का आनंद अद्भुत ही है और इसका आनंद भारतीय लोकतंत्र लगातार हर चुनावी मौसम में सुना रहा है, सुन रहा है और अपने को धन्य प्राप्त कर रहा है। हम सब भी सुन रहे हैं और जप रहे हैं।
जब मोदी गारंटी देता है, जब मोदी गारंटी देता है, जब भाजपा गारंटी देती है, तो वो जमीन पर उतरती है, घर घर पहुँचती है, हर लाभार्थी तक पहुँचती है। याद रखिएगा, याद रखेंगे, याद रखेंगे, याद रखिएगा, मोदी यानी हर गारंटी पूरी होने की गारंटी।
इस भाषण में यह गिनना थोड़ा सा मुश्किल है कि मोदी जी ने अपना नाम खुद कितनी बार लिया। सारी योजनाएँ चंद्रयान से लेकर शौचालय तक सब उनके नाम पर चढ़ी हुई हैं। मैं सोच रही थी कि जब यह दावा वह ठोकते हैं कि यह काम मैंने किया, वह काम मैंने किया, मैंने टॉयलेट भी बनवाया, मैंने गैस भी पहुंचाई, आयुष्मान में भी मैं हूं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ में भी मैं हूं, जनधन योजना में भी मैं हूं, तो वाकई उनको कैसा फील होता होगा, क्योंकि ये तो बहुत ही विलक्षण गुण है।
आप मोदी जी, ऐसा लगता है खास तौर के अवतार हैं जिन्हें भगवान ने इस अभाग्य से मारे देश, अंधकार में डूबे देश का उद्धार करने के लिए आपको इस पृथ्वी पर उतारा है। और यह बात आप खुद सदन के भीतर कह ही चुके हैं। जब नारी शक्ति वंदन अधिनियम पर चर्चा हो रही थी तब आपने कहा ही था कि भगवान का यह विशेष काम है जिसको इंप्लीमेंट करने के लिए आप यहां पर अवतरित हुए हैं।
महिलाओं को अधिकार देने का, महिलाओं की शक्ति का उपयोग करने का वो काम शायद ईश्वर ने ऐसे कई पवित्र काम के लिए मुझे चुना है।
आपको सुनकर लगता है कई बार अंदर ही कंफ्यूजन हो जाता है कि 2014 से पहले यह देश था कि नहीं। भारत और इंडिया की डिबेट छोड़िए, 2014 से पहले यहां कुछ नहीं हुआ है ना। भक्तगणों को जय जयकार करने का उन्नत अवसर, मोदी का मिजाज, मोदी की मेहनत, मोदी का मिशन, सब कुछ मोदी में। और दोस्तों, जैसा आप देख रहे हैं, यह सारा का सारा चुनावी शोर इस समय मध्य प्रदेश को जीतने के लिए है। और मोदी जी को सुनिए तो अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं हम लोग कि मध्यप्रदेश में मोदी जी जिस तरह से बात कर रहे हैं, जिस तरह से अपने परिजनों, मध्य प्रदेश वासियों को संबोधित कर रहे हैं, उसको सुनकर लगता ही नहीं कि पिछले 20 साल शिवराज सिंह की सरकार चल रही है। यह अलग बात है कि पिछले चुनाव में कांग्रेस की सरकार बनी थी जिसमें तोड़ फोड़, खरीद फरोख्त करके वापस शिवराज जी बैठ गए। और आप देखिए 20 साल के शासन के बाद भी मोदी जी प्रमुख विपक्षी दल को, कांग्रेस को, उससे डराने के लिए क्या-क्या हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं। कह रहे हैं कि वहां अच्छे दिन आएंगे, विकास होगा जो अभी तक नहीं हुआ। और साथ ही यह कह रहे हैं कि आप कांग्रेस की तरफ भूले भटके भी मत जाना, क्योंकि वहां अर्बन नक्सल हैं, वहां भ्रष्टाचार है। कितना दिलचस्प नजारा है कि वही शिवराज सिंह है, वही व्यापम घोटाला है जिसमें पता नहीं कितने लोग मारे गए। और उसके बाद से जब से चुनावी मौसम आया है मध्य प्रदेश में, जिस बड़े पैमाने पर नफरत का बोलबाला है, भ्रष्टाचार का बोलबाला है, और एक के बाद एक आप देखिए पूरे शहर की और खास तौर से राजधानी भोपाल की जो पूरी दीवारें अटी हुई हैं, वह सिर्फ गुणगान कर रही हैं कि शिवराज जी इतना पैसा दे रहे हैं और उतना पैसा दे रहे हैं। और यह तो होना ही था, यह हम सबको पता था।
कि औरतों के वोट बहुत खास हैं इस बार मोदी जी के लिए। नारी शक्ति वंदन अधिनियम पर चुनावी सवारी शुरू हो गई है। इसका एहसास हम सबको था जब नई संसद में पहले ही दिन इसे लेकर चर्चा हुई और मोदी जी ने बैटिंग शुरू की। और आप देखिए कि जिस तरह से इसके इर्द गिर्द पूरी रचना हो रही है, लोग भुलाना चाहते हैं कि दरअसल महिला आरक्षण बिल अभी मिलने वाला नहीं है। मोदी जी जिस तरह से इसके लिए बैटिंग कर रहे हैं और खुलकर महिलाओं से कह रहे हैं कि मैं मैं मोदी यह कानून लाया हूँ, इसलिए आपका वोट चाहिए। ऐसे में विपक्ष किस तरह से लोगों को यह बता पाएगा और खास तौर से महिला मतदाताओं तक अपनी बात पहुँचा पाएगा कि यह महिला आरक्षण का झुंझुना कब लागू होगा अभी किसी को पता नहीं। इन चुनावों में तो निश्चित तौर पे नहीं, इसके बाद भी 10 साल लगेंगे या उससे ज्यादा, क्योंकि यहाँ पर मोदी जी ने महिलाओं के इस अधिकार की गांठ बाँध दी है नई जनगणना से और डीलिमिटेशन से। इन दोनों का क्या आलम है, क्योंकि हम सब जानते हैं और याद रखना भी चाहिए, भारतीय इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है कि हमारी जो जनगणना होनी थी वह नहीं हो पाई 2021 में, और तब से लेकर अभी तक यह जनगणना लंबित पड़ी हुई है। और आप देखिए यहाँ पर बहुत अहम दांव चला मोदी जी ने। उन्होंने कहा कि विपक्ष महिलाओं को बांटने की कोशिश करेगा।
और नया क्या खेल खेलेंगे? ये नारी शक्ति को बांटने की पूरी कोशिश करेंगे। नारी शक्ति एक न हो, इसलिए भांति भांति की अफवाहें फैलाएँगे।
यहाँ पर वह जिक्र कर रहे हैं कि किस तरह से विपक्ष और खास तौर से कांग्रेस, कांग्रेस के नेता राहुल गांधी महिला आरक्षण में ओबीसी आरक्षण की बात कर रहे हैं। और निश्चित तौर पर पूरा विपक्ष जब एकमत होकर सीधे-सीधे वोट देता है इसके पक्ष में, इस नए बिल के पक्ष में, वह साथ ही साथ यह भी कहता है कि आप इसे तुरंत लागू कीजिए। लेकिन आप देखिए जो चुनावी बिगुल बजाया है मोदी जी ने, जो बता रहे हैं कि आप बूथ बूथ पर, हर बूथ पर हमें विक्ट्री चाहिए और महिलाओं का विशेष योगदान, वहाँ वह खुलकर कहते हैं, बतौर प्रधानमंत्री कहते हैं कि आप भ्रम में मत पड़िएगा, मैं ही सिर्फ आपका उद्धारक हूँ। यह बात वाकई उन्हें बहुत खास बनाती है। और दोस्तों, कुछ आंकड़ों पर फटाफट निगाह दौड़ानी बहुत जरूरी है जो आपकी स्क्रीन पर हैं। यहाँ पर खास जिक्र प्रधानमंत्री जी ने किया आयुष्मान योजना को लेकर। और आप देखिए, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कैग की रिपोर्ट के अनुसार आयुष्मान में बड़े पैमाने पर घोटाला हुआ है। इसमें सबसे बड़ी गड़बड़ी कि तकरीबन 8 लाख लाभार्थी जो फायदा जिनको मिला, उनका पूरा का पूरा हिसाब किताब सिर्फ एक मोबाइल नंबर पर रजिस्टर्ड था। ये वही आयुष्मान योजना है जिसके बारे में इतना लंबा चौड़ा चुनावी भाषण मोदी जी ने दिया। और तो और, चूँकि वो मध्य प्रदेश में दे रहे हैं, यह आयुष्मान योजना, इसका सबसे बड़ा घोटाला मध्य प्रदेश की धरती पर हुआ है। कैग की रिपोर्ट ने यह बताया था, इस पे हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि मुर्दों पर चल रहा था इलाज। यह कैग की रिपोर्ट है। यानी मध्य प्रदेश जिस धरती को वो बता रहे हैं कि वहाँ भ्रष्टाचार नहीं हुआ, वहाँ पर कैग की रिपोर्ट यह खुलासा करती है कि बड़े पैमाने पर मरे हुए लोगों का इलाज किया गया, करोड़ों की हेराफेरी की बात है। मोदी जी, जब मध्य प्रदेश की धरती पर आप चुनावी प्रचार कर रहे हैं, थोड़ा ध्यान रखिए, ये आप ही की कैग है, आप ही की कैग की रिपोर्ट है जिसने बताया कि आयुष्मान के तहत कितने बड़े पैमाने पर घोटाला हुआ है। और तो और मोदी जी, जब आप बहुत दावा करते हैं कि किस तरह से आपने रसोई गैस तक को मुफ्त पहुँचाया महिलाओं को उज्ज्वला योजना के बारे में, तब भी तमाम महिलाओं का दिल दुखता है, क्योंकि 400 रुपए में जो गैस का सिलेंडर मिल रहा था उसे आपने पहुँचाया 1100, 1200 और फिर चुनावी मौसम देखकर उसमें 200 रुपए की छूट दे दी। लेकिन तब भी जो ये ग्रोथ है ना, इसकी कीमत में वह हर नागरिक को दुख दे रही है। और साथ ही साथ उज्ज्वला योजना के बारे में हो या फिर स्वच्छ भारत की जो पूरी कहानी है, इसे लेकर जो आपकी सरकार का अपने सर्वे हुआ था, फैमिली हेल्थ सर्वे, जिसके लेकर बहुत कोहराम मचा था, वह दूसरी कहानी कह रहा है। कुछ आंकड़े स्क्रीन पर। ये सारे आंकड़े, बेरोजगारी का आंकड़ा हो, महँगाई का आंकड़ा हो, देश में बढ़ रही नफरत का आंकड़ा हो, आत्महत्याओं का आंकड़ा हो, सब कुछ अपनी जगह, लेकिन हकीकत यही है कि मोदी जी मोदी जी का प्रचार कर रहे हैं, अपने नाम पर वोट मांग रहे हैं, और उसमें इस तस्वीर से बड़ी तस्वीर कोई और हो ही नहीं सकती। यह तस्वीर बता रही है कि मोदी जी हैं तो क्या-क्या मुमकिन है। शायद देश के अभी तक किसी प्रधानमंत्री ने यह गुल नहीं खिलाया। एक दिन नौ ट्रेनें, ग्यारह राज्य। जी हां, दोबारा से देखिए ध्यान से, एक दिन नौ ट्रेनें और ग्यारह राज्य। झंडी रेल मंत्री नहीं, मोदी जी दिखा रहे हैं। केरल, राजस्थान, तमिलनाडु, गुजरात, बंगाल, झारखंड, कर्नाटक, ओडिशा, बिहार और फिर पश्चिम बंगाल। यह सब जो वंदे भारत, वंदे मातरम ट्रेन है, इसमें जो हरी झंडी दिखाने का काम है वह सिर्फ और सिर्फ शुरू होने से लेकर अभी तक देश के प्रधानमंत्री के पास है। यानी जितनी योजनाएं हैं, जितनी योजनाएं वे गिनाते हैं और कई बार भूल भी जाते हैं, उन सब का सौ फीसदी क्रेडिट मोदी जी के पास है। अब आप देखिए, जब सारी योजनाएं, सारी अच्छी बातें जी ट्वेंटी से लेकर चंद्रयान तक सब कुछ मोदी जी के नाम पर है, उन्हीं की झोली में है, यानी सब कुछ उनकी वजह से संभव हुआ, तब यह सांसद, यह सांसद और इनके बोल भी तो मोदी जी के ही पास जाने चाहिए। यह सांसद वैसे भी बहुत खास हैं, इनका संघ से रिश्ता बहुत पुराना है, दो बार के सांसद हैं, उससे पहले तीन बार दिल्ली विधानसभा को सुशोभित कर चुके हैं। नाम है रमेश बिधूड़ी। और देखिए जिस तरह से इन्होंने नई संसद में नई भाषा को शुरू किया, उससे एक नया विधान तय कर दिया गया। जिस तरह से रमेश बिधूड़ी ने बसपा के सांसद दानिश अली को गालियां दी, वे गालियां जो हम सब कभी नहीं बोलते पब्लिक डोमेन में, हालांकि जो ट्रोल आर्मी है वह सब लगातार सोशल मीडिया पे मुसलमानों को क्या-क्या कहती है, हम सब इससे वाकिफ हैं। लेकिन देश की संसद, नई संसद, संगोल युग में प्रवेश करता भारतीय लोकतंत्र किस तरह से हेट स्पीच को प्रमोट करता है, और शायद यह भी तभी संभव है जब मोदी जी प्रधानमंत्री हैं, क्योंकि इस तरह की हेट स्पीच देने वाला सीना चौड़ा करके चल रहा है। और तो और भाजपा के तमाम सांसद, ट्रोल आर्मी नहीं, भाजपा के तमाम सांसद उनके पक्ष में बैटिंग करते नजर आ रहे हैं, पब्लिक डोमेन में बोल रहे हैं कि दानिश अली ने यह कहा था, दानिश अली ने प्रधानमंत्री की आलोचना की थी, जिसमें निशिकांत का नाम सबसे आगे है। यानी एक पॉलिटिकल लाइन नई संसद ने तय कर दी कि मुसलमान अगर आप सांसद भी हैं तो भी आप सदन के भीतर गालियों और जिल्लत से बच नहीं सकते। यह शर्मनाक पल भी निश्चित तौर पर मोदी जी की झोली में ही जाता है। और तो और, जिस नारी शक्ति वंदन पर इतनी बड़ी चुनावी सवारी कर रहे हैं मोदी जी, उसमें भी लोकसभा में जिस सांसद ने बहस शुरू की, निशिकांत, जो बिहार के सांसद हैं, उनकी जो महानता है, उनका जो महिलाओं के प्रति सम्मानजनक रवैया है, वह यह ट्वीट बताता है, जहां पर वह एक सांसद को, झारखंड की एक नेता को, विधायक को खुलेआम कहते हैं कि यह नगर वधू यानी वेश्या हैं, और उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती। उनके खिलाफ कार्रवाई की बजाय उनके पक्ष में बैटिंग होती है। और मुझे तो लग रहा था मोदी जी कि आप हैं तो हो सकता है यह भी मुमकिन हो कि यह जो महान बिल आप लाए हैं, जो झुंझुना है, जो कब हमें मिलेगा, कब महिलाओं को मिलेगा, इसके बारे में कोई टाइमलाइन नहीं है, उस पर आप बहस अपने प्रिय सांसद यौन शोषण के आरोपी बृजभूषण शरण सिंह से भी शुरू करवा सकते थे। हम जानते हैं आप हैं तो यह मुमकिन है। भाजपा का महिला प्रेम, उसके दो चेहरे तो आपने देखे। एक और हृदय विदारक, दिल को दहलाने वाली घटना बृजभूषण शरण सिंह के प्रदेश, योगी आदित्यनाथ के प्रदेश उत्तर प्रदेश से आती है। बस्ती में एक दंपत्ति आत्महत्या करता है। उनके परिवार वाले और ख़ास तौर से उनके बच्चे पुलिस थाने पहुंचते हैं और वे कहते हैं, बताते हैं कि किस तरह से उनकी मां के साथ सामूहिक बलात्कार हुआ था। उनके पिता के सामने अपराधी सामूहिक बलात्कार करते हैं, पुलिस कुछ नहीं करती, कुछ नहीं करती। यह दंपत्ति न्याय से आस छोड़ देता है, आत्महत्या कर लेता है। मोदी जी, जब आप महिलाओं के बारे में बात करते हैं, महिला अधिकारों के बारे में बात करते हैं, बेटी पढ़ाओ बेटी बढ़ाओ की बात करते हैं, तब ये तमाम घटनाएं मांग करती हैं कि आप बतौर प्रधानमंत्री इन आरोपियों के खिलाफ कुछ करें। अगर बृजभूषण शरण सिंह जैसे लोग आपकी सरकार का सबसे बड़ा चेहरा बनेंगे, तब नारी शक्ति वंदन अधिनियम जो झुंझुना है वह और कितने दिनों तक झुंझुना बना रहेगा, यह सवाल इस देश की महिलाएं आपसे पूछेंगी और चुनावी मौसम में जरूर पूछेंगी। शुक्रिया।